Hello and welcome to the Polity Weekly Current Affairs session on Competition Community's YouTube channel. मैं हूं निखत परवीन खान और आज के इस वीडियो सेशन में हम डील करने वाले हैं लास्ट वीक यानी कि जुलाई फर्स्ट से लेकर सेवन जुलाई तक के पॉलिटी के सेक्शन में जो भी करंट की इंपॉर्टेंट घटनाएं हुई हैं उनके डायनेमिक डायनेमिक और स्टैटिक पार्ट को। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले let's have a news at a glance, news flash देख लेते हैं कि क्या क्या न्यूज़ हम कवर करने वाले हैं। So the first news very talked about, आपने सुना ही पूरे एक हफ्ते से ये चीज़ें या उसके पहले से भी ये वाली न्यूज़ बहुत ज़्यादा टॉक्ड अबाउट है टाउन में, और वो है एकनाथ शिंदे महाराष्ट्र के बीसवें मुख्यमंत्री के रूप में उन्होंने शपथ ली। तो पहली न्यूज़ हम महाराष्ट्र से कवर करेंगे एकनाथ शिंदे के शपथ ग्रहण से संबंधित। दूसरी न्यूज़ जो है वो है अल्लूरी सीताराम राजू से संबंधित। एक स्वतंत्रता सेनानी अल्लूरी सीताराम राजू की 125वीं जयंती मनाई गई जिसमें प्रधानमंत्री मोदी ने शिरकत की और क्या कुछ हुआ वो हम देखेंगे। तीसरा जो न्यूज़ हाईलाइट है वो चुनाव आयोग ने उपराष्ट्रपति के चुनाव की घोषणा की है, उससे रिलेटेड है। तो वाइस प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस डिक्लेयर हुए हैं, कब होने वाले हैं और वाइस प्रेसिडेंट के इलेक्शंस कैसे होते हैं, इन दोनों ही डायनेमिक स्टैटिक पार्ट को हम देखेंगे उसमें। और जो चौथी न्यूज़ है वो है अंतर्राष्ट्रीय संसदीय दिवस 30 जून को मनाया गया। तो इंटर पार्लियामेंट्री यूनियन का एक डे मनाया गया थर्टी जून को। क्या होता है इंटर पार्लियामेंट्री यूनियन और ये 30 जून को क्यों मनाया जाता है, इससे रिलेटेड डे उसको हम देखेंगे, वो डायनेमिक एंड स्टैटिक पार्ट। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले पहली न्यूज़ कवर करते हैं। बहुत ज़्यादा ऐसा कुछ नहीं है जो आपने सुना नहीं, सुना पढ़ा नहीं, ऐसा नहीं है, बट क्योंकि पॉलिटिक्स के सेक्शन की न्यूज़ है इसलिए हमको इसको कवर करना ही है। तो भाई हम जानते ही हैं कि 30 जून 2022 को गुरुवार की शाम साढ़े सात बजे शिवसेना के जो बागी नेता हैं एकनाथ शिंदे, उन्होंने फाइनली महाराष्ट्र के 20वें मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ले ली। ठीक, और जो भी पॉलिटिकल ड्रामा उसके हफ्ते दस दिन पहले से चल रहा था, इनके शपथ ग्रहण से उस पर विराम लग गया। एक चौंकाने वाला डिसीजन बीजेपी ने लेते हुए देवेंद्र फडणवीस की जगह शिवसेना के नेता को ही सीएम घोषित कर दिया और बीजेपी ने अपने सर्वोच्च नेता महाराष्ट्र के देवेंद्र फडणवीस को वहां का डिप्टी सीएम अपॉइंट किया। तो इस तरह से भाजपा नेता देवेंद्र फडणवीस वहां के उप मुख्यमंत्री नियुक्त हुए और एकनाथ शिंदे महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री। ठीक, और इनको दोनों को शपथ दिलाई गई 30 जून शाम साढ़े सात बजे महाराष्ट्र के गवर्नर द्वारा, जिनका नाम है भगत सिंह कोश्यारी। गवर्नर का नाम याद रखेंगे, भगत सिंह कोश्यारी ने इन दोनों को यानी मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री को शपथ दिलाई। तो भाई ऐसा है कि ये अब जो नई सरकार बनी है उसमें शिवसेना का टूटा हुआ खेमा है। अब असली शिवसेना कौन सी है इसका तो फैसला होना है। बहरहाल शिवसेना का एक बड़ा खेमा जो शिंदे के साथ है, उन, उन्होंने भाजपा का और कुछ छोटी-छोटी पार्टीज का सपोर्ट लेकर के सरकार बनाई। तो इस तरह से अगर आप देखें तो अभी सत्ताधारी दल है महाराष्ट्र विधानसभा के अंदर, या मैं कहूँ महाराष्ट्र सरकार के अंदर, तो उसका नाम है राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन। ठीक, फिर से देखिए, राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन, जिसमें जो मेन पार्टी है भले ही वो अल्पमत में है, उसका नाम है शिवसेना। तो एकनाथ शिंदे की जो खेमे की शिवसेना है, उस इस पर्टिकुलर गठबंधन में उनके पास कुल मिलाकर के 39 शिवसैनिक हैं। तो शिवसेना के 39 लोग हैं और भाजपा के जो 106 विधायक हैं वो हैं, और कुछ छोटे बड़े पार्टी के लोग मिला करके ये दल बनाया गया राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन। और फिलहाल अब महाराष्ट्र का सत्ताधारी दल यही है। ठीक, तो कयास ये लगाए जा रहे थे, जैसे कि आपने न्यूज़ में सुना पढ़ा ही होगा, देखा ही होगा, कयास ये लगाए जा रहे थे कि हो सकता है देवेंद्र फडणवीस जो कि सबसे बड़े दल के नेता है वो बन जाए सीएम, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। भाजपा ने अपना ट्रंप कार्ड खेला और शिंदे, आप कह सकते हैं, आप इसे आप तुष्टिकरण कहें या आगे आने वाली राजनीति की रणनीति कहें, शिंदे को वहाँ का सीएम बना दिया गया, देवेंद्र फडणवीस वहाँ के उप मुख्यमंत्री बने। तो आपको ध्यान क्या रखना है, इस गठबंधन का नाम राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन, बाकी चीज़ें तो आप सुन ही रहे होंगे। राज्यपाल का नाम याद रखेंगे, गठबंधन का नाम याद रखेंगे। अब इसके बाद आगे बात यह है कि इन लोगों ने शपथ तो ले ली, एकनाथ शिंदे नए मुख्यमंत्री बन गए, कौन से क्रम के बने, बीसवें, ठीक है, बीसवें मुख्यमंत्री तो बन गए, लेकिन क्योंकि इनका, इनकी जो पार्टी है वो अल्पमत में है, आप जानते हैं, अभी मैंने देखा, आपको बताया कि 39 विधायक हैं शिवसेना के पास जिन्होंने मिलकर के भाजपा के साथ सरकार बनाई है, और कोई भी एक दल को सरकार बनाने के लिए जो भी टोटल सीटें होती है विधानसभा का, उसका 50% प्लस सीटें चाहिए होती हैं। और हमने एक current affairs पहले, यानी एक वीक पहले देखा ही था कि महाराष्ट्र विधानसभा में 288 सीटें, इसका मतलब वहाँ पे सरकार बनाने के लिए इसकी आधी मतलब 144 से ज़्यादा, मतलब 145, 145 सीटें चाहिए किसी एक दल को, तब जाकर के सरकार बनेगी। ठीक, अगर क्लियर मेजॉरिटी आ जाती 145 की तब तो कोई बात नहीं थी, लेकिन जैसे अभी हालात बने हैं उसमें ऐसा है कि शिवसेना के पास 39 लोग हैं, तो इनको फिर बाकी पार्टीज ने बाहर से सपोर्ट किया है। और क्योंकि ये लोग अल्पमत में हैं, क्योंकि इनके पास अकेले के पास 145 लोग नहीं हैं, लेकिन इनकी सरकार बन रही है, इनके मुख्यमंत्री बन रहे हैं, इसलिए ऐसे केस में संवैधानिक प्रावधान ये है कि फ्लोर टेस्ट करवाया जाए। फ्लोर टेस्ट का मतलब विश्वास मत हासिल किया जाए, वोट ऑफ कॉन्फिडेंस हासिल किया जाए। ध्यान रहे, यहाँ पे आपका पॉलिटी का एक इंपॉर्टेंट पहलू स्टैटिक वाला उभर कर आता है, फ्लोर टेस्ट। जब कभी भी बहुमत की सरकार नहीं होती, बहुमत की सरकार मतलब जितनी सीटें हैं उसकी 50% से ज़्यादा अकेले अगर एक दल को मिल गया तब तो वो बहुमत की सरकार कहलाएगी, क्लियर मेजोरिटी की सरकार कहलाएगी। पर ऐसा नहीं होता जैसे कि इस हालात में देखा जा रहा है। तो ऐसे केस में इस सरकार को हम कहेंगे अल्पमत की सरकार, जिनके पास क्लियर मेजोरिटी के लिए जितनी सीटें चाहिए अकेले इनके पास उतनी सीटें नहीं है। लेकिन अगर ये सरकार में बने रहना चाहता है, अगर इनकी सरकार बनी रहनी चाहती है, तो फिर इसको सदन का विश्वास हासिल करना होगा। सदन में एक वोट ऑफ कॉन्फिडेंस होगा, एक विश्वास मत के ऊपर वोटिंग होगी, जिसमें अगर सदन के लोगों ने, मेजॉरिटी ने इनको सपोर्ट दे दिया कि भाई हाँ हम इनके बने रहने पर सहमत हैं, तब तो सरकार बनी रहेगी, वरना नहीं। तो बिल्कुल क्योंकि ये अल्पमत की सरकार थी तो उन लोगों ने शपथ तो ले ली। आप कहेंगे शपथ पहले क्यों ले ली? क्योंकि आप मंत्री बन सकते हो, उसके बाद आपको कॉन्फिडेंस जो वोट है वो सिद्ध करना रहता है। पहले शपथ ग्रहण होता है, उसके बाद ही वोट ऑफ कॉन्फिडेंस होता है, ठीक है। तो ऐसा था कि इनका फ्लोर टेस्ट हुआ क्योंकि अल्पमत की सरकार थी। तो इस फ्लोर टेस्ट में रिजल्ट ये रहे कि एकनाथ शिंदे के पक्ष में, इनकी सरकार के पक्ष में 164 वोट पड़े, जबकि 99 वोट जो हैं वो इनके विरुद्ध पड़े। तो इस तरह से 164 मतों की मेजॉरिटी से एकनाथ शिंदे सरकार बनाने में सफल हो गए, या मैं कहूँ सरकार बचाने में सफल हो गए, ठीक। तो फ्लोर टेस्ट एकनाथ शिंदे के खेमे ने कुल मिलाकर के राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन ने पास कर लिया और इस तरह से इनकी सरकार अब स्थायी हो गई। महाराष्ट्र में जो भी पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी का पूरा दौर था उसको विराम लग गया। अब आगे जो भी पॉलिटिकल उथल-पुथल आगे शिवसेना के अंदर है उसमें देखना है कि आगे क्या होता है। फिलहाल महाराष्ट्र की राजनीति में जो प्रशासन वाला खेमा है अब उसमें स्थायित्व आ गया है कुछ वक्त के लिए से, ठीक है। तो ये कुछ बातें जो हैं वो आपको याद रखनी है, ठीक है, कि फ्लोर टेस्ट क्या होता है, वोट ऑफ कॉन्फिडेंस क्या होता है, विश्वास मत क्या होता है, क्यों करवाया गया, क्योंकि अल्पमत की सरकार थी। बहुमत की सरकार तब होती जब 50% से ज़्यादा उनके पास वोट होते, ठीक है। तो अल्पमत की सरकार थी तो फ्लोर टेस्ट हुआ जिसको इन लोगों ने पास कर लिया और ये मुख्यमंत्री बन गए। इनके गठबंधन का नाम है राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन, जिसमें शिवसेना के बागी 39 विधायक हैं और भाजपा के 106 विधायक हैं। Clear with that? That is it. इतनी कुछ बातें हैं जो आपको इस फर्स्ट न्यूज से समझनी है, कुछ डायनेमिक पार्ट और फिर बाकी का स्टैटिक, ठीक है। चलिए मूव ऑन करते हैं सेकंड वाले न्यूज में जो कि हिस्ट्री से रिलेटेड है। तो भारत की आज़ादी की लड़ाई के एक महत्वपूर्ण स्वतंत्रता सेनानी अल्लूरी सीताराम राजू की 125वीं जयंती मनाई गई और इस उपलक्ष्य में प्रधानमंत्री मोदी ने 4 जुलाई सन 2022 को आंध्र प्रदेश में उनकी एक 30 फुट ऊंची कांस्य की प्रतिमा का इनॉग्रेशन किया। अल्लूरी सीताराम राजू आंध्र प्रदेश के एक स्वतंत्रता सेनानी थे और 4 जुलाई 2022 को इनके द्वारा किए गए आंदोलन को भी 100 वर्ष हो गए।
और इनकी 125वीं जयंती भी थी, 125th एनिवर्सरी भी थी। ठीक है, तो इस उपलक्ष्य में इनकी एक 30 फुट ऊंची कांस्य की प्रतिमा का अनावरण प्रधानमंत्री मोदी ने आंध्र प्रदेश में किया है। तो इसकी वजह से अल्लूरी सीताराम राजू का जो नाम है हिस्ट्री के सेक्शन में फिर हाईलाइट होता है। तो इसके लिए आपको इनका बैकग्राउंड थोड़ा सा जानना पड़ेगा, इनसे जुड़ा जो स्टैटिक का पार्ट है वो जानना पड़ेगा। डायनेमिक पार्ट इस डायनेमिक पार्ट सिर्फ इतना कि 125वीं इनकी जयंती थी और इनकी 30 फुट ऊंची कांस्य की प्रतिमा बनाई गई, जिसे आंध्र प्रदेश के ही भीमावरम में क्षत्रिय सेवा समिति नाम की एक समिति ने बनाया और प्रधानमंत्री मोदी ने 4 जुलाई को इसका अनावरण किया है। ठीक है, ये डायनेमिक पार्ट है। स्टैटिक पार्ट में अल्लूरी सीताराम राजू के बारे में थोड़ा बहुत हम जानते हैं। तो देखिए, अल्लूरी सीताराम राजू एक इम्पॉर्टेंट विद्रोह से जुड़े हुए थे स्वतंत्रता संग्राम में, और उस विद्रोह का नाम है रंपा विद्रोह या मन्यम विद्रोह। इसे रंपा विद्रोह भी कहा जाता है और मन्यम विद्रोह भी कहा जाता है। ये विद्रोह सन 1922 में आंध्र प्रदेश में हुआ था। तो अल्लूरी सीताराम राजू, नाम सुना सुना लग रहा होगा ना। हाल ही में जो एक मूवी आई थी ना आर आर आर, आपने उसके बारे में अगर सुना पढ़ा होगा, देखा होगा मूवी को, तो आपको पता होगा कि उसमें जो रामचरण का कैरेक्टर था वो इन्हीं से इंस्पायर्ड था। आपने उसका अगर क्लाइमैक्स देखा होगा, सीन्स वगैरह देखे होंगे, तो जो वेशभूषा वो धारण करते हैं लास्ट में तीर कमान के साथ, वो वेशभूषा इन्हीं की थी। तो वो जो पूरा उनका कैरेक्टर था वो इसी से ही इंस्पायर्ड था, अल्लूरी सीताराम राजू। तो एक मूवी की वजह से भी उनका नाम हाईलाइट होता है और उनकी 125वीं जयंती थी इस वजह से भी हाईलाइट होता है। तो भाई हिस्ट्री में जब भी रिवोल्ट्स वगैरह पूछते हैं तो मान के चलिए रंपा विद्रोह इन्हीं की वजह से फिर से हाईलाइट हुआ है। ठीक है, तो ये 1922 में हुआ था रंपा विद्रोह आंध्र प्रदेश में, वहाँ के वन कानूनों के खिलाफ। दरअसल आप जानते ही हैं कि अंग्रेज़ों ने कई सारे जंगलों में कुछ फॉरेस्ट लॉज लगाए थे, जिसमें वो लोग वन संरक्षण अधिनियम ला करके उन जंगलों को अपने उपयोग में लाना चाहते थे और इन वन संरक्षण की वजह से उन लैंड का वो अपने हिसाब से उपयोग करना चाहते थे। इस वजह से वहाँ की जो स्थानीय जनजातियाँ हैं उनकी जो कृषि पद्धतियाँ हैं उनको पे आघात होता था। दरअसल इनकी भी एक तरह की, मतलब अगर हम आंध्र प्रदेश में इस समय की बात करें तो यहाँ पे जो जंगल कानून लगाए गए थे तो इनकी वजह से इनकी जो स्थानांतरित कृषि थी, पोडू बोला जाता था, उस स्थानांतरित कृषि या आपका जो आपने सुना होगा एक से दूसरी तरफ, जैसे हमारे यहाँ छत्तीसगढ़ में भी आपने पेद्दा कृषि सुनी है, बेवार कृषि सुनी है, जिस तरह की कृषि आप सुनते हैं स्थानांतरित कृषि, वैसे आंध्र प्रदेश में भी जो कृषि होती थी उस पर आघात हुआ था उन फॉरेस्ट लॉज की वजह से। तो अल्लूरी सीताराम राजू प्रारंभिक रूप से इसी वजह से आंदोलनों से जुड़े थे, क्योंकि उन लोगों की जो स्थानांतरित कृषि है उस पर पाबंदी लगा दी थी अंग्रेजों ने।
ठीक है, तो बस इसी चीज़ को उन्होंने आगे बढ़ाया। सन 1922 में जब 1922 में जब रंपा विद्रोह हुआ तो उस समय भारत में गांधी जी का इन्फ्लुएंस बहुत ज़्यादा था और ये वही समय था जब नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट भारत में चल रहा था। तो अल्लूरी सीताराम राजू के इस रंपा विद्रोह में भी, रंपा रिवोल्ट या रंपा मूवमेंट में भी नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट या असहयोग आंदोलन का काफ़ी ज़्यादा प्रभाव था। इन्होंने भी अपने जितने लोग हैं जो इस विद्रोह में शामिल हैं उनसे अपील की कि आप खादी के वस्त्र पहनें। इन्होंने लोगों से अपील की कि आप शराब पीना बंद कर दें और कई लोगों को इनकी सहमति भी मिली। तो खादी का उपयोग हो चाहे शराबबंदी हो, इन सभी चीज़ों चीज़ों को जिसको गांधी जी ने प्रपाउंड किया था, इसको उन्होंने रंपा विद्रोह के ज़रिए भी प्रपाउंड किया, प्रमोट किया। लेकिन गांधी जी ने जो अहिंसा की बात की थी, शुरुआत में तो ये उनकी विचारधारा से सहमत थे, लेकिन ब्रिटिश एट्रॉसिटीज़ के चलते, जो ब्रिटिश क्रूरता इन लोगों के ऊपर हो रही थी उसके चलते इनको, इन्होंने ये कहा कि अहिंसा से हम अपनी लड़ाई इस जगह पर नहीं जीत सकते, बल के प्रयोग के बिना हम अपने अधिकारों को हासिल नहीं कर सकते। तो गांधी जी की कुछ विचारधाराओं से ये सहमत तो थे, पर कुछ तरीका उन्होंने उनसे अलग भी अपनाया जिसमें ख़ास तौर पर हिंसा संबंधित थी, या मैं कहूँ हिंसा शामिल थी। तो इन्होंने अहिंसात्मक नहीं, हिंसात्मक तरीके से अपने आंदोलन को बढ़ाया, जैसे कि आप इस तस्वीर में देख सकते हैं। ठीक है, ये और इनके जितने गिरोह वाले थे, इनके जितने लोग इनका साथ दे रहे थे, उन सभी ने तीर कमानों से, बाकायदा हथियारों से अंग्रेज़ों का विरोध किया। ठीक, तो याद रखिएगा 1922 में आंध्र प्रदेश में रंपा विद्रोह जंगल कानून के खिलाफ, जिसके जरिए स्थानांतरित कृषि पर पाबंदी लगा दी गई थी, इस वजह से विद्रोह किए थे, जिसके नायक थे अल्लूरी सीताराम राजू। इन्होंने गांधी जी के प्रभाव में आकर खादी का प्रमोशन किया इस विद्रोह के जरिए, उसके अलावा शराबबंदी का प्रमोशन किया, लेकिन इन्होंने हिंसा का रास्ता नहीं छोड़ा और हिंसात्मक तरीके से विद्रोह को आगे बढ़ाने की अपील की और ऐसा किया भी। ठीक, और 1924 तक इनका विद्रोह काफ़ी फेमस हो गया। याद रखिएगा, इन्हें मान्यम वीर-, वीरुडु भी बोला जाता है, यानी कि जंगल के नायक भी कहा जाता है आंध्र प्रदेश वाले एरिया में। ठीक, लेकिन 1924 में अंग्रेज़ों ने इन्हें गिरफ्तार करके एक पेड़ से इनको बांध दिया और सरेआम इनकी गोली, इनकी गोली मारकर हत्या कर दी गई। ठीक, और इस तरह से इनके हिंसात्मक विद्रोह को विराम दे दिया गया। तो 1924 में अंग्रेज़ों द्वारा इनकी हत्या कर दी गई और इस तरह से 2-3 सालों तक की, हालांकि ये विद्रोह से बहुत पहले से कुछ-कुछ आंदोलनों में जुड़े हुए थे, बट ये जो फेमस होते हैं वो 1922 के रंपा विद्रोह में। ठीक है, और 1924 में इनकी मृत्यु हो गई, अंग्रेज़ों द्वारा इनकी गोली मार करके हत्या कर दी गई।
ठीक है, तो मन्यम वीरुडु यानी कि जंगल के नायक के नाम से जाने जाने वाले अल्लूरी सीताराम राजू की 125वीं जयंती थी जिनके, जिसके उपलक्ष्य में ये मूर्ति का अनावरण किया गया। तो भाई इससे रंपा विद्रोह, उसका ईयर, उसका क्षेत्र, उसका कारण हाईलाइट होता है। हम यूजुअली हिस्ट्री में ऐसे बहुत सारे विद्रोह पढ़ते हैं, इसके साथ भी हमने बहुत सारे ऐसे जंगल कानूनों के खिलाफ विद्रोह पढ़े हैं और इसको भी हम पढ़ते हैं, लेकिन अब ये हाईलाइट हुआ है तो थोड़ा ज़्यादा ध्यान देकर पढ़ेंगे क्योंकि आने के चांसेस बढ़ गए हैं। ठीक है, सो दैट इज़ इट. इतनी बातें थी जो इनके बारे में हमको पढ़नी थी। अब हम बढ़ते हैं अगली न्यूज़ पर, जो कि है उपराष्ट्रपति के चुनाव की घोषणा से संबंधित। तो भाई भारत की इलेक्शन कमीशन ने, इंडियन इलेक्शन कमीशन ने ये घोषणा कर दी है, आधिकारिक अधिसूचना जारी कर दी है कि 6 अगस्त 2022 को वाइस प्रेसिडेंट का इलेक्शन होगा और भारत के जो 14वें वाइस प्रेसिडेंट हैं उनका चुनाव किया जाएगा। अभी इनकम्बेंट वाइस प्रेसिडेंट आप सभी जानते हैं, भारत के 13वें उपराष्ट्रपति हैं वेंकैया नायडू, जिनका कार्यकाल 11 अगस्त को ख़त्म हो रहा है। तो उससे पहले पहले 6 अगस्त 2022 को नए उपराष्ट्रपति का चुनाव कर लिया जाएगा। और जाहिर सी बात है, राष्ट्रपति के चुनाव के जैसे ही इस बार भी उपराष्ट्रपति के चुनाव में भाजपा का पलड़ा भारी है, क्योंकि दोनों ही सदनों में भाजपा का वर्चस्व ज़्यादा है। तो जाहिर सी बात है, भाजपा जिन भी इंसान का नामांकन दायर करेगी उनके जीतने के चांसेस ज़्यादा है। 19 जुलाई तक के नॉमिनेशन फाइल करने की बात कही गई है और इलेक्शन की डेट रखी गई है 6 अगस्त 2022। ठीक है, वेंकैया नायडू का जो टर्म है वो 11 अगस्त 2022 को समाप्त हो रहा है, इस वजह से अब वाइस प्रेसिडेंशियल इलेक्शन 6 अगस्त को रखा जाएगा। This was the dynamic part. ठीक है, अब स्टैटिक पार्ट, जब वाइस प्रेसिडेंशियल इलेक्शन की बात आ रही है तो हम देखते हैं कि इनके इलेक्शन के बारे में संवैधानिक प्रावधान क्या है। तो भाई ऐसा है कि सभी जानते हैं कि vice president table of precedence में, यानी भारत में जो पदों का वरीयता क्रम है उसमें सेकंड नंबर पर आते हैं आफ्टर प्रेसिडेंट। भारत में यदि कोई सर्वोच्च पद है तो वो है राष्ट्रपति, उसके बाद सेकंड रैंक पर अगर कोई पद है तो वो है उपराष्ट्रपति। तो उपराष्ट्रपति वरीयता क्रम में सेकंड रैंक पर आते हैं और राष्ट्रपति के बाद भारत में सबसे महत्वपूर्ण पद होता है। ठीक, उपराष्ट्रपति का जो कार्यकाल होता है वो 5 वर्ष होता है। ये जब उपराष्ट्रपति के पद पर चुन लिए जाते हैं तो इनका जो कार्य होता है वो है राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष बनना, यानी कि चेयरमैन ऑफ राज्यसभा बनना। इस पर्टिकुलर कार्य के अलावा उनके पास कोई अन्य लाभ का पद नहीं होता है। मतलब ये कि उपराष्ट्रपति के पद पर जब चुनकर आते हैं तब उनका काम यही रहता है कि अगर राष्ट्रपति एब्सेंट हो तो राष्ट्रपति का काम करना, वरना अगर राष्ट्रपति प्रेजेंट है तो वो तब तक राज्यसभा के चेयरमैन होते हैं। उस टाइम ये और कोई पद पर नहीं रहते, यानी उपराष्ट्रपति पद का अस्तित्व राष्ट्रपति के रहते हुए कोई मायने नहीं रखता। इस लाइन को मैं फिर दोहराती हूँ, उपराष्ट्रपति पद का अस्तित्व राष्ट्रपति के रहते हुए कोई मायने नहीं रखता, क्योंकि राष्ट्रपति अपना कार्य कर रहे हैं तो उपराष्ट्रपति का कोई सपोर्टिंग कार्य नहीं है। इनका कार्य तभी आएगा जब राष्ट्रपति हट जाएंगे एब्सेंस की वजह से, किसी भी और वजह से, तब ये उपराष्ट्रपति जो है राष्ट्रपति का कार्यभार संभालेंगे। In the case of vacancy of president, उपराष्ट्रपति जो है प्रेसिडेंट बन जाते हैं कुछ वक्त के लिए, पर ये कार्यभार छः महीने से ज़्यादा के लिए संभाल नहीं सकते। लेकिन अगर राष्ट्रपति मौजूद हैं तो बाकी टाइम पर ये जो उपराष्ट्रपति हैं ये चेयरमैन ऑफ राज्यसभा का पदभार संभालते हैं, कार्य यही संभालते हैं, इसके अलावा और कोई लाभ का पद इनके पास नहीं होता। तो पद है उपराष्ट्रपति का, पर कार्य है राज्यसभा के चेयरमैन का, और प्रेसिडेंट के एब्सेंस में इनका कार्य है प्रेसिडेंट का कार्यभार संभालने का। ये सारी चीज़ हम कॉन्स्टिट्यूशन में पढ़ते हैं, इसलिए मैं इसको थोड़ा सरसरी तौर पर जल्दी से रिवाइज करवा रही हूँ। It is an important part of the central executive. केंद्रीय जो आप कार्यपालिका पढ़ते हैं उसमें राष्ट्रपति के बाद उपराष्ट्रपति भी उतना ही इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं इन चीज़ों को बता रही हूँ। तो भाई उपराष्ट्रपति जो कि भारत का दूसरा सर्वोच्च पद है, उन, उनके बारे में हम पढ़ रहे हैं। मैंने कहा कि ये राज्यसभा के चेयरमैन होते हैं, इनका कार्यकाल पाँच साल का होता है, और आर्टिकल 66 के तहत इनका जो चुनाव होता है वो एक तरह का इनडायरेक्ट इलेक्शन होता है, और वही सिंगल ट्रांसफरेबल वोट के जरिए होता है, जैसे प्रेसिडेंट का। आप राष्ट्रपति के चुनाव की पद्धति यदि जानते हैं तो वैसे ही पद्धति उपराष्ट्रपति के चुनाव की भी होती है, एकल संक्रमणीय विधि और अप्रत्यक्ष निर्वाचन। ठीक, इसका मतलब आम जनता नहीं चुनती है, इसका मतलब एफपीटीपी सिस्टम से नहीं होता है, प्रेफरेंशियल वोटिंग सिस्टम से होता है। अब ये दोनों ही शब्दों के लिए आपको प्रेसिडेंट के इलेक्शन का प्रोसेस पूरा देखना होगा। अगर आप प्रीलिम्स के वीडियो मेरे देखे हैं तो जान जाएंगे, वरना अगर आपने पढ़ा है तो आप समझ जाएंगे। बहरहाल बताना मैं ये चाहती हूँ कि जो तरीका है उपराष्ट्रपति को चुनने का वो राष्ट्रपति के जैसा ही होता है, बस फर्क इतना है कि उपराष्ट्रपति के चुनाव में जो लोग हिस्सा लेते हैं, जिसे हम कहते हैं इलेक्टोरल कॉलेज या निर्वाचन मंडल, वो राष्ट्रपति के निर्वाचन मंडल से बिल्कुल अलग है। हम जानते हैं कि राष्ट्रपति के निर्वाचन मंडल में केंद्र के सांसद, राज्य के विधायक और यूनियन टेरिटरीज के विधायक भी शामिल होते हैं, लेकिन उपराष्ट्रपति का निर्वाचन मंडल, मैं दोहराती हूँ, उपराष्ट्रपति का निर्वाचन मंडल मतलब वो लोग जो उपराष्ट्रपति के चुनाव में वोट डालेंगे, उसे हम कहेंगे उपराष्ट्रपति का निर्वाचन मंडल। उपराष्ट्रपति के निर्वाचन मंडल में होते हैं लोकसभा एवं राज्यसभा के सभी सदस्य। इस पॉइंट को अच्छे से ध्यान में रखिए जो मैं कह रही हूं।
मैंने कहा कि उपराष्ट्रपति का भी चुनाव अप्रत्यक्ष होगा, इसका मतलब आम जनता नहीं चुनेगी, एक निर्वाचन मंडल द्वारा, इलेक्टोरल कॉलेज द्वारा चुना जाएगा इनको प्रत्यक्ष रूप से। लेकिन इस इलेक्टोरल कॉलेज में कौन-कौन होगा? इसमें कोई भी विधायक नहीं होंगे, यानी राज्य इसमें पार्टिसिपेट नहीं करते। उपराष्ट्रपति का चुनाव पूरी तरह से केंद्रीकृत प्रक्रिया होती है, सेंट्रलाइज पूरी तरह से एक प्रोसेस होता है। इसमें स्टेट का पार्टिसिपेशन नहीं होता, यूनियन टेरिटरी का पार्टिसिपेशन नहीं होता, इसमें सिर्फ और सिर्फ केंद्र में संसद के जो दोनों सदन हैं उनकी भागीदारी होती है। दोनों सदन मतलब लोकसभा और राज्यसभा, ठीक। तो लोकसभा और राज्यसभा के सभी सांसद इनके इलेक्शन में पार्टिसिपेट करेंगे। अब यहाँ पे जो वर्ड मैंने सभी लिख दिया, इसका मतलब नॉमिनेटेड प्लस इलेक्टेड। जैसे कि हम जानते हैं कि जब प्रेसिडेंट का इलेक्शन होता है तो कोई भी नॉमिनेटेड इंसान भाग नहीं लेता, लेकिन जब वाइस प्रेसिडेंट का इलेक्शन होगा तो जो भी नॉमिनेटेड लोग होंगे राज्यसभा के वो लोग भाग लेंगे, ठीक है। तो अब तो ऐसा है कि लोकसभा में कोई नॉमिनेटेड इंसान होता नहीं, तो आप ये कह सकते हैं कि उपराष्ट्रपति के निर्वाचन मंडल में राज्यसभा के इलेक्टेड और नॉमिनेटेड लोग और लोकसभा के इलेक्टेड लोग हिस्सा लेंगे। कुल मिलाकर के सभी, चाहे वो मनोनीत हो चाहे वो इलेक्टेड हो, प्रेसिडेंट के इलेक्शन में भाग लेंगे। सिंगल ट्रांसफरेबल वोट यानी कि एकल संक्रमणीय विधि के जरिए उपराष्ट्रपति चुना जाएगा, ठीक है। ये चीज़ें पढ़ी हैं, बस मैं क्विक रिवीजन करवा रही हूँ। ये स्टैटिक पार्ट है, इंपॉर्टेंट पार्ट है, क्योंकि इलेक्शंस हो रहे हैं तो जाहिर सी बात है इनमें से कोई भी ऐसा जो क्वेश्चन पॉलिटी से रिलेटेड वो आ सकता है। जैसे हम पढ़ते हैं, हमने नॉमिनेशन ऑफ प्रेसिडेंट पढ़ा था पिछले वीक के current affairs में, तो मैंने आपको बताया था कि राष्ट्रपति का नामांकन दायर करने के लिए हमें 50 प्रस्तावक और 50 अनुमोदकों की ज़रूरत होती है, यानी 50 प्रपोजर्स एंड 50 सेकेंडर्स। बिल्कुल उसी तर्ज पर जब उपराष्ट्रपति के चुनाव के लिए कोई नामांकन दायर करता है इलेक्शन कमीशन के पास, उपराष्ट्रपति के चुनाव के लिए जब कोई नामांकन दायर करेगा, जैसे मैंने कहा ना 19 जुलाई तक के नामांकन दायर करेंगे, सभी पार्टी अपने अपने कैंडिडेट का नाम फॉरवर्ड करेंगे, है ना। तो ये जो नामांकन दायर होंगे अलग-अलग लोगों के इस चुनाव के लिए, उसमें भी कुछ प्रस्तावकों और अनुमोदकों की जरूरत पड़ती है। प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट के प्रस्तावक और अनुमोदकों में डिफरेंस ये आ जाता है कि प्रेसिडेंट के लिए कितने कितने चाहिए रहते हैं, 50 प्रस्तावक 50 अनुमोदक, लेकिन वाइस प्रेसिडेंट के लिए चाहिए रहते हैं 20 प्रपोजर्स एंड 20 सेकेंडर्स, यानी 20 प्रस्तावक और 20 अनुमोदक, ठीक है। 20 प्रेसिडेंट, 20 प्रपोजर्स एंड 20 सेकेंडर्स, 20 प्रस्तावक और 20 अनुमोदक। तो जो भी लोग दायर करेंगे अपना नाम, नामांकन दायर करेंगे, 20 इलेक्टर्स, वो 20 इलेक्टर्स कौन होंगे? इन्हीं सांसदों में से लोग होंगे जो नाम फॉरवर्ड करेंगे, है ना। तो 20 इलेक्टर्स जो हैं वो नाम प्रस्तावित करेंगे, 20 लोग उसको अनुमोदित करेंगे, ये अपनी कुछ जमानत राशि जमा करेंगे और इलेक्शन कमीशन में उनका नाम फाइनल, फाइनल हो जाएगा, वो लोग वोटिंग में या मैं कहूँ वो लोग इलेक्शन में पार्टिसिपेट कर पाएंगे। ठीक है, तो आगे कुछ दिनों में नामांकन दायर होगा, जिसको हम देखेंगे आगे कि किसका किसका नाम आगे आया है। तो फ्यूचर में वो, अ, अगर मान के चलिए जो भी बीजेपी के कैंडिडेट होंगे, जाहिर सी बात है वही उन्हीं का सबसे ज़्यादा चांसेस रहेंगे कि वो आगे के वाइस प्रेसिडेंट बने। And that person will be the, जैसे कि मैंने कहा, फोर्टीन्थ वाइस प्रेसिडेंट, चौदहवें नंबर के वाइस प्रेसिडेंट हैं, क्योंकि वेंकैया नायडू जो हैं वो फिलहाल थर्टीन नंबर के वाइस प्रेसिडेंट हैं। ठीक, क्वालिफिकेशन ऑफ वाइस प्रेसिडेंट क्या होती है भाई? Qualification, qualification of vice president होती है कि वो भारत का नागरिक होना चाहिए, किसी लाभ के पद पर नहीं होना चाहिए, 35 वर्ष की आयु होनी चाहिए, और चौथी चीज़ राज्यसभा का सदस्य बनने के योग्य होने चाहिए। बहुत सिंपल सी चीज़ है, एकदम A B C D of constitution है, इसलिए मैं इसको सिर्फ यूं ही दोहरा दे रही हूँ। पहले की तीन क्वालिफिकेशन उपराष्ट्रपति की तो, उपराष्ट्रपति की तो वैसे ही है ना जैसे प्रेसिडेंट की है, भारत का नागरिक, लाभ का पद, 35 वर्ष की आयु कम से कम। और चौथी क्वालिफिकेशन जो है वो थोड़ी सी प्रेसिडेंट से अलग है, जहां प्रेसिडेंट की क्वालिफिकेशन में ये बात आती है कि उसे लोकसभा का सदस्य बनने की उसमें योग्यताएं होनी चाहिए, वहीं जो व्यक्ति उपराष्ट्रपति की क्वालिफिकेशन रखना चाहता है उसके पास राज्यसभा का सदस्य बनने की क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। ठीक है, तो ये चार क्वालिफिकेशन जिसके पास है, बीस बीस प्रपोजर सेकेंडर्स हैं, जमानत राशि है, वो जाकर के नामांकन दायर करे और ऐसा कोई भी व्यक्ति 6 अगस्त को उपराष्ट्रपति के चुनाव में एक चैलेंज प्रस्तुत कर सकता है चुनाव के लिए। ठीक है, और अपने टर्म में रहते हुए 5 सालों के दौरान यदि उपराष्ट्रपति को अपना इस्तीफा देना होता है तो वो भारत के राष्ट्रपति को सौंपता है। ठीक है, vice president submits his resignation to the president of India. We all know all these static things but need to revise because इसका डायनामिक पार्ट हाईलाइट हुआ है, तो इसलिए मैंने क्विक रिवीजन इसके स्टैटिक पार्ट का भी करवा दिया। ठीक है, I hope आपको समझ में आए। कहीं कोई और बात है जो आपको बा-, जाननी है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। बाकी इस न्यूज़ में इतना ही। चलिए इसके बाद बढ़ते हैं हम आखिरी न्यूज़ में। कुछ लोगों को दिक्कत हो रही थी, मैंने देखा था एक दो current affairs पहले कि मैम वीडियो थोड़ा छोटा रखा करिए, बड़ा हो जाता है वीडियो। I know video बड़ा हो जाता है, लेकिन कई बार क्या होता है ना, बीच बीच में हमको उस डायनेमिक न्यूज़ से रिलेटेड बहुत सी ऐसी चीज़ें याद आ जाती हैं जो आपको बतानी हमें ज़रूरी लगती। कहीं ना कहीं कभी आप ऐसे लिख रहे हो, आप इंटरव्यूज़ दे रहे हो, आप अपने आंसर्स लिख रहे हो मेंस में, इन सब में आपको ये चीज़ें काम आएंगी। तो भाई ऐसा है कि आप या तो अपने कंप्यूटर्स में या तो अपने मोबाइल में इन वीडियोस को देखते हैं। ऐसा तो नहीं कि आप क्लास में बैठ करके वीडियोस को देख रहे हैं या मैं कहूँ क्लास में अटेंड कर रहे हैं, तो ये आपके हाथ में है। आप डबल स्पीड से वीडियो को देख लीजिए, आप पॉज कर लीजिए, आप ब्रेक करके बाद में देख लीजिए। लेकिन अगर कुछ ज़रूर इन्फॉर्मेशन आ रही है तो try to grab those information. Length की दिक्कत नहीं है, जब हमको बनाने में कोई दिक्कत नहीं है तो आपको सुनने में क्या दिक्कत है। आपको नहीं सुनना आप स्किप कर दो।
नहीं सुनना अभी नहीं मूड है, आपको ऐसा लगता है कि मैं सुनूंगा लेकिन मेरे पास ये लंबा हो रहा है, तो आप बाद में देख लो, आप स्पीड बढ़ा करके देख लो, it is up to you. लेकिन अगर बताते वक्त कोई ऐसी चीज़ें हम शेयर करते हैं, कोई डायनेमिक न्यूज़ की जो हमें ऐसा लगता है कि भाई इसके कुछ और पहलुओं को छूता है, तो देखिए नॉलेज हासिल करने में कोई बुराई नहीं है। अगर आपको कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें पता चलती तो आपको पता चलेगा कि कुछ ना कुछ इनमें से कभी आपको इंटरव्यू में, जीडीज़ में, या फिर ऐसे राइटिंग में, या मेंस के आंसर राइटिंग में काम आएगी ही। You will experience it soon जब आप मेंस लिखेंगे, ठीक है। बहरहाल आज के वीडियो में वैसे भी बहुत ज़्यादा ऐसी कुछ कॉम्प्लिकेटेड चीज़ें नहीं थी, इसलिए मैंने चीज़ों को थोड़ा शॉर्ट में लिया है। लास्ट न्यूज़ पर आते हैं। लास्ट न्यूज़ है कि थर्टीएथ जून, तीस जून को अंतर्राष्ट्रीय संसदीय दिवस यानी कि इंटर पार्लियामेंट्री यूनियन डे मनाया गया। इंटर पार्लियामेंट्री यूनियन डे दरअसल सन 2018, यहाँ पे हो सकता है कुछ बैकग्राउंड की वजह से ये ईयर नहीं दिख रहा होगा, it is written 2018। सन 2018 से संयुक्त राष्ट्र की जो महासभा है उसने प्रस्ताव रखा था कि भाई 30 जून को हम ये दिवस को मनाएंगे। तो सन 2018 से आज तक यानी 2022 तक ये 4-5 सालों में ये 30 जून को आईपीयू डे के तौर पर मनाया जा रहा है। अब आईपीयू डे मना है, हमारी न्यूज़ तो बस इतनी ही है कि कौन सी तारीख को मनाया गया, 30 जून को। कब से मनाया जा रहा है, 2018 से मनाया जा रहा है। किसने घोषणा की थी, यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली ने घोषणा की थी। अब इसके बाद हमारा जो स्टैटिक पार्ट है वो ये कि आईपीयू है क्या, 30 जून को ही क्यों दिवस मनाया जाता है। तो देखिए, आईपीयू राष्ट्रीय संसदों का एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है जो अपने सदस्यों के बीच लोकतांत्रिक शासन और सहयोग को बढ़ावा देता है। नाम से आपको समझ में आ रहा होगा, it is an inter parliamentary union. विभिन्न देशों के जितने संसद हैं, जो नेशनल पार्लियामेंट्स है, राष्ट्रीय संसद, उन सभी संसदों का एक ग्रुप है, एक संघ है आईपीयू। ठीक है, क्या कहा मैंने, हर देश में संसद होती है भी, जहाँ जहाँ कानून व्यवस्था है, जहाँ जहाँ जनरल एडमिनिस्ट्रेशन के लॉज बनते हैं, हर जगह कोई ना कोई एक लेजिस्लेचर होगा, है ना, विधायिका होगी ही, तो उसे हम संसद कह देते हैं। तो हर देश की जो संसद होती है उसका एक ग्रुप बनाया गया आईपीयू, ताकि आप सभी देशों के बीच में एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल पर अकाउंटेबिलिटी को मेंटेन कर सके, डेमोक्रेटिक एडमिनिस्ट्रेशन को मेंटेन कर सके और कोऑपरेशन को मेंटेन कर सके। तो इनका जो मेन एम है डेमोक्रेसी को बनाए रखना, लोगों के प्रति अकाउंटेबिलिटी को बनाए रखना और कोऑपरेशन को बढ़ाए रखना है। इन तीनों ही मुद्दों को लेकर के इनकी मीटिंग्स होती हैं, इन तीनों ही मुद्दों को लेकर के ये संगठन बनाया गया। ठीक, इस संगठन का जो फॉर्मेशन हुआ वो 1889 में हुआ, 30 जून को, और इसी वजह से इस दिन को आईपीयू डे के तौर पर मनाया जाता है। 1889 में आईपीयू का गठन पेरिस में हुआ था, ये याद रखें। ठीक है, पेरिस में 1889 में इंटर पार्लियामेंट्री यूनियन का गठन हुआ था।
और इसका जो हेडक्वार्टर है वो है जेनेवा, स्विट्ज़रलैंड। शायद स्लाइड में दिया हुआ नहीं है, इसलिए आप यहाँ पर नोट डाउन कर लीजिए कि जो इंटर पार्लियामेंट्री यूनियन का हेडक्वार्टर है, जो मुख्यालय है, वो है जिनेवा। इसका गठन हुआ था 1889 में। कहाँ हुआ था? आपका पेरिस में, ठीक। और इसका काम क्या है? डेमोक्रेसी, अकाउंटेबिलिटी और कोऑपरेशन को बनाए रखना। इस बार जो आईपीयू डे बनाया गया, इसमें सार्वजनिक भागीदारी यानी कि सभी लोगों का पब्लिक पार्टिसिपेशन, इस पर एम्फेसाइज किया गया। पब्लिक पार्टिसिपेशन यानी कि एडमिनिस्ट्रेशन को ज़्यादा अकाउंटेबल बनाने के लिए, एडमिनिस्ट्रेशन में ज़्यादा कोऑपरेशन को इस्टेब्लिश करने के लिए, डेमोक्रेसी को ज़्यादा अच्छे से एग्जीक्यूट करने के लिए ज़रूरी है इसमें पार्टिसिपेशन हर वर्ग का बढ़े। जो भी मास है, पब्लिक है, वो ज़्यादा से ज़्यादा एडमिनिस्ट्रेशन में इन्वॉल्व हो, तभी जाकर एडमिनिस्ट्रेशन ज़्यादा पब्लिक फ्रेंडली बन सकता है। इस पर्टिकुलर चीज़ पर एम्फेसाइज किया गया as a subject of this year's theme, ठीक है। तो इस वर्ष अंतर संसदीय संघ और इसके संसदीय सदस्यों द्वारा सार्वजनिक भागीदारी विषय के अंतर्गत यह दिवस मनाया गया। तो इस साल 30 जून को ये थीम रखी गई थी, सार्वजनिक भागीदारी। क्लियर विद दैट? ठीक है। So that is it. Dynamic part क्या है? 30 जून को आईपीयू डे मनाया गया, ठीक, 2018 से मनाया जा रहा है। जनरल असेंबली ने 2018 से ही डिक्लेयर किया कि ये मनाया जाएगा। थीम थी सार्वजनिक भागीदारी, ठीक है। और स्टैटिक पार्ट क्या है कि आईपीयू का गठन कब कहाँ हुआ, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, इसका कार्य क्या है। फाइन विद दैट, ठीक है। तो it is an international organisation for maintaining the democratic setup, democratic fabric in all the countries which has parliaments in them. ठीक, सो दैट इज इट। आज के इस current affairs के सेशन में ये चार इंपॉर्टेंट न्यूज़ ही थी जो मुझे कवर करनी थी। डायनेमिक और स्टैटिक जो भी रेलेवेंट पार्ट था मैंने कवर किया। आई होप आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट वीक हम फिर मिलेंगे 8 तारीख से आगे जुलाई के जो भी इंपॉर्टेंट सेक्शन ऑफ पॉलिटी में करंट की घटनाएं उनको लेकर के। आज के सेशन में इतना ही। Thank you so much.